आज आपके सामने कुछ शब्द कहना चाहती हूँ उन महिलाओं के बारे में जो अपने स्कूल के टाइम में पढ़ना चाहती थी, कुछ अच्छा करना चाहती थी, पर घर के माहौल अच्छा नहीं होने के कारण, घर में सहयोग नहीं होने के कारण वो नहीं पढ़ पाई। आज मैं उनका दर्द बयां करती हूँ। माँ तुम जिद करके मुझे पढ़ाती, घर के कामों में हमें न उलझाती। बचपन में खूब पढ़ती, बचपन में खूब पढ़ती, सज धज कर स्कूल जाती, पढ़ लिख कर नया सीख कर आती, पढ़ लिख कर नया सीख कर आती। माँ तुम जिद करके मुझे पढ़ाती, माँ तुम जिद करके मुझे पढ़ाती, घर के कामों में ना उलझाती। आज पढ़ लिख कर तेरा नाम ऊंचा कर जाती, तुम भी मेरे ऊपर गर्व कर पाती। माँ तुम जिद करके मुझे पढ़ाती। काश छोटी छोटी गलतियों को सुलझा पाती, काश छोटी छोटी गलतियों को सुलझा पाती, काश मैंने कोई गलती नहीं की है ये समझा पाती। क्यों हमें चार दीवारियों में कैद कर डाली, क्यों हमें चार दीवारियों में कैद कर डाली, जो गलती हमने किया नहीं उसकी सजा दे डाली। आज अगर मैं भी पढ़ी लिखी होती, आज अगर मैं भी पढ़ी लिखी होती, अपने बच्चों को खूब पढ़ाती, अपने बच्चों को खूब पढ़ाती, दुनिया का सही गलत का समझ रख पाती, दुनिया का सही गलत का समझ रख पाती, ससुराल में भी थोड़ा इज्जत मिल जाती। माँ तुम जिद करके मुझे पढ़ाती, माँ तुम जिद करके मुझे पढ़ाती, घर के कामों में ना उलझाती। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।